बोतल छुपा दो कफन में मेरे शम्शान में पिया करूंगा जब खुदा मांगेगा हिसाब थुपएक बना के दिया करूंगा जुड़े रहे आज की इस कमाल और धमाल के वीडियो के साथ जिसे हम आपको दीश और दुनिया भर की ऐसी बेवडियां दिखाएंगे जिनको देखकर आप भी कह देंगे कि महिलाओं को कभी शराब नहीं पीनी चाहिए कहते हैं इनसान को नशा उतना ही करना चाहिए जितनी की वो उसे जहल सके और उसकी बुद्धी पर उसका कंट्रोल रहे मगर जब कोई सीमा को तोड़ कर आगे बढ़ता है तब अकसर कुछ अनोखा देखने को मिलता है जैसे इसी पहली गटना को देख लीजिए जैसे तारफ़ी किज तो पंद सेल्वेट JOSH- citrus किमी कोई स्सान ये जसे हाँ ड्रत इता इता है ज्य आन आप आग ये कोगी आयूेट रे पिन कर वीडियो देखकर समझ में आया आपको यह मौतरमा ना किवल नशे में जूम रही थी बिलकि USA के एक निजी हाईवे इंटर स्टेट 15 के बीच में अपनी गाड़ी रूप कर बीच हाईवे पर पिशाब करने लग जाती है और तो और जब कोई उसे ऐसा करने से टोकता है तो वो उसकी एक नहीं सुनती अपनी जान की परवा ना करते हुए बीच हाईवे पर गाड़ी खड़ी करके यह मौतरमा फोन चलाने में बिजी हो जाती है अब ऐसे लोगों का तो राम ही रखवाला है मेरे भाई अगर आप शराब को उसकी सीमा से ज़ादा अपने में ढालोगे तो उसके बाद शराब आपके साथ क्या खेल खेलती है यह तो वक्त ही तै करता है हद से ज़ादा शराब और पैरों को ना संभाल पाने जैसा एक किस्सा इस मौतरमा के साथ भी हो गया जब यह मौतरमा फुल टून होकर बोट की सवारी पर निकल पड़ी यह उस बोट में चड़ी तब तक इतना नशा नहीं था लेकिन जब बारे उतरने की आई तो मौतरमा कुछ यूं उतरती नजर आई शराब का नशा ज़ादा होने की वज़े से यह खुद को संभाल नहीं पाई और पानी में जा गिरी जिसके बाद लोगों को इसे पकड़ कर बाहर निकालना पड़ा दोस्तों अगर आप भी हमारी तोरह लॉगडाउन में लूडो किंग खेलते हैं तो आप भी घर बैठे लाखों रुपए जीत सकते हैं आपको बस डिस्क्रिप्शन में दी हुई खेलाडी अड़ाइप डाउनलोड करनी है उसमें लॉगइन करके लूडो किंग के आप्शन पर क्लिक करना है मिनिमम दस रुपए से पांच हजार तक का चैलेंज क्रियेट करके अपोनेंट टू रूम कोड शेयर करके उसके साथ लुडो किंग खेलना है जिसमें जीतने के बाद खिलाडी अड़ाइप में विनिंग स्क्रीन शॉट अप्लोड करें और जीते हैं लाखों रुपाए जीते हुए रुपए इंस्टेंट पेटियम या यूपियाई से विड्रो कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है अभी डाउनलूड करें खिलाड ये डाएप आपको वो सबसे पहले क्लिप तो याद होगी के इंटर स्टेट 15 हाइवे वाली अब जो हम आपको दिखाने जा रहे हैं ये भी उससे कुछ मिलती जुलती घटना ही है देखी ज़राइस से पहले वेक आप राँचचचचचचचचचचचचचचचचचचच अबग कि अवेकर ऑप अप अप अबग टो पॉक Mob एक हटना इंटर स्टेट 805 हाइवे की है जहां अचानक एक नशे में लीन मौतरमा गाड़ी को रूख कर बीच हाइवे पर ही सो गई इसे तो अपनी जान की परवा नहीं थी कि कोई पीछे से आ रही गाड़ी से टककर मार सकती है मगर इस नेक दिल पुलिस वाले ने जो किया वो सच में काबले तारीफ था पुलिस वाले ने अपनी सूजबूज से तुरंत गाड़ी के शीशे तोड़ कर उसे बाहर निकाल कर गिर्फतार कर लिया अब ऐसी महिलाओं को कहें भी तो क्या कहें क्या आपने कभी बोट सफारी की है नीचे कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके बताना वैल अगर नहीं की तो हमारी एक बात घांठ बांध लीजिए कि आप कभी नेशे में बोट सफारी करने के लिए कभी मत जाना वरना क्या होगा या आप खुद ही देख लीजिए इस लड़की की किसमत ठीक थी जो कुछ और लोग भी बोट पर सवार थे वरना आज इसके साथ कुछ भी हो सकता था शराब पीने के बाद अकसर आपने लोगों को गरते हुए देखा होगा मगर आज हम आपको इसका एक बिल्कुल उल्टा पहलो दिखाएंगे अब इस लड़की को देखिए ये लड़की शराब की नशे में जूम रही है इसमें कोई शक नहीं है मगर इस वीडियो क्लिप में आप आगे ये देखेंगे कि वो शराब ही है जो इसे नीचे गिरने से बचा रही है धर्ती का गुर्तवाकर्शन बल इसे नीचे की और खींच रहा है और शराब का नशा मानो कह रहा हो नई, आज नई मगर कुदरत के आगे कहां आज तक किसी की चली है एक वक्त पे लड़की धर्डाम से नीचे गिर ही जाती है इसलिए आप शराब पी कर कुदरत से यूँ लड़ने मत निकल जाना UK के गार्डन के एक क्लिप ने एक बार फिर से ये साबित कर दिया कि हर नई साल के पहले दिन की सुभह अक्सर ऐसे भेवडे गलियों, नालियों और गार्डनों में देखने को मिल जाया करते हैं अब इस क्लिप को ही ले लीजिए इस क्लिप में आपको एक लड़की नजर आएगी जो इतनी नशे में लीन हो चुकी है कि सुबह हो जाने के बाद भी इसका नशा है कि उतरने का नामी नहीं नहीं ले रहा ये लड़की गार्डन में इधर उधर घूमते हुए उल्टियां भी करती है मगर नशा कम हो ऐसा भला कैसे हो सकता है एंड में जाते जाते यहां कि स्थानिये लोग एम्बूलेंस वालों को बुलाते हैं जिसका यही ट्रीटमेंट स्टार्ट करते हैं ऐसे लोगों पर आपका क्या कहना है कमेंट करके बताईएगा ऐसा आमतार पर हिंदी फिल्मों में नजर आता है जब कोई हसीना दिल तूटने पर सड़कों पर टुन होकर हंगामा करने लगती है मगर पिछली साल नमंबर के महीने में जैपूर से खूब वाइरल हुई इस लड़की न है असल जिंदगे में ऐसा कुछ करके सुर्खियों में अपनी अलगी जगा बना ली इसने शराब क्यों पी इसका कारण तो ये मौतरमाई जानती है मगर इसने शराब पीने के बाद क्या कुछ नहीं किया ये पूरा देश जानता है वो भी बहुत अच्छे से बढ़कीली शॉर्ट ड्रेस और आंखों पर फैशनेबल चश्मा लगाए ये लड़की वी चड़क पर कार रोकर खड़ी हो गई और किसी मौडल की महाती पोस देने लगी और लोगों को गालियां देने दोनों कामों में कोई कसर नहीं छोड़ी आदे घंटे तक चले इस ड्रामा के बाद पुलिस यहाँ पहुंचती है और मैडम जी को सही से पोस कैसे किया जाता है ये बड़े अच्छे से सिखा दिया जाता है शराब एक बहुती बुरी चीज है साथ ही हमारी भारतिये सरकार भी कहती है कि इसका सिवन स्वास्ते के लिए हानिगा रखुता है मगर तमिलनाडु से एक वाइरल हुई इस विडियो में एक महिला पुलिस नजोराती है वो भी इसी बुरी चीज के साथ इस विडियो में इस महिला पुलिस के साथ एक पुरुष کی आवाज भी सुनाई पड़ती है जो इसका वीडियो बना रहा था वीडियो वारल हुआ तो इस महिला पुलिस पर कारवाई करते वे से सस्पेंड कर दिया गया अब आप हमारी एक बात का जवाब दीजिए एक तो महिला उपर से पुलिस अधिकारी क्या हमारे भारत देश को ऐसे ही पुलिस कर्मियों की ज़रूरत है जवाब जरूर देना उमीद करते हैं ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और अगर ऐसी कोई महिला इस वीडियो को देख रही है जो खुद नशे की आदी महिलाओं में से है तो कृप्या करके आज इसे छोड़ दे वरना कल को इनी वीडियो में एक वीडियो आपका भी शामिल हो जाएगा दो लाख लाइक्स के साथ पार्ट थ्री कॉमेंट्स करते वे ये दिखा दीजिए कि आप इसका अगला पार्ट यानि की पार्ट थ्री जल से जल देखना चाहते हैं दोस्तों अगर आपको हमारे ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इसे लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और ऐसे ग्यानवर्दक वीडियोज को देखते रहने के लिए हमारी चैनल प्लैनेट अर्थ इंडिया को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूले धन्यवाद